वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, तो हिस्ट्री के एक और लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं हिस्ट्री के अपने PYQ। तो 985 कह रहा है कॉमनवील पत्र किससे जुड़ा है। तो लास्ट लेक्चर अगर आपने मेरा देखा है, कंसिस्टेंटली फॉलो कर रहे हो, तो इसका आंसर फट से बता दोगे आप। तो एनी बेसेंट, ठीक है, न्यू इंडिया और कॉमनवेल किसका था? एनी बेसेंट का, ठीक है। चलिए, बाल गंगाधर तिलक का याद है, केसरी और मराठा। गोपाल कृष्ण गोखले का सुधारक, तो ये भी याद रखना। चलो 986 कह रहे हैं निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक कहलाता है, मतलब फादर ऑफ इंडियन रेनेसां या मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया। तो राजा राम मोहन राय के लिए ये शब्द कहे जाते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी। 987 कह रहा है भारत का पुनर्जागरण आंदोलन का अग्रणी दूत कौन था, तो फिर अगेन रिपीटेड राजा राम मोहन राय, ठीक है। 991 पूछ रहा है भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे। देखो ब्रह्म समाज के थे राजा राम मोहन राय 1828 में। भारतीय ब्रह्म समाज के थे केशव चंद्र सेन, क्योंकि बाद में ये टूट गया था, तो इसको याद रखना। ब्रह्म समाज का जो सिद्धांत था वो क्या था, तो देखो ब्रह्म समाज मोनोथीस्ट मतलब नास्तिक था। क्या था? नास्तिक। कहा जाता है ऐसा कि भैया जो राजा राम मोहन राय थे इनका ओरिजिनल नाम तो मूल शंकर था। एक बार चूहा गणेश जी की मूर्ति पे आके या शिवलिंग पे कुछ खा रहा था, तब उनका कहना है कि भैया भगवान जब अपने आप को नहीं बचा पा रहे, ऐसे चूहा उनके ऊपर है, भगा नहीं रहे, तो मतलब अजीब ही थॉट प्रोसेस था, मुझे तो पल्ले नहीं पड़ा यार। मूर्ति पूजा का मतलब होता है सिंबल। एक हमारे भारत में ऐसी प्रथा है कि वही पत्थर आप देखोगे ज़मीनों में, वही पत्थर में कण कण में शंकर कहते हैं, तो ये तो हमारे बिलीव है। खैर सबके अपना मानना है, तो लिबरल थे ये, थोड़ा क्या ही कर सकते हैं। तो नास्तिकता पर खैर ठीक है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। देखो यार मैं मतलब मेरा पर्सनल बिलीव है, मुझे जब भी बहुत ज़्यादा परेशानी होती मैं कृष्ण जी की मूर्ति या शिवलिंग है उससे अपनी दिक्कतें शेयर करता हूँ, बात करने की कोशिश करता हूँ, बड़ा अच्छा लगता है मुझे। बाकी सबके अपने अपने थॉट प्रोसेस है यार, लिबर्टी है जिसको जैसा लगे। खैर 993 राजा राम मोहन राय ने निम्न में से किसका विरोध नहीं किया था? तो देखो बाल विवाह का विरोध किया, सती प्रथा का विरोध किया, मूर्ति पूजा तक का विरोध कर दिया, पाश्चात्य शिक्षा वेस्टर्न एजुकेशन का नहीं किया। देखिए आज उसी की वजह से आप देख रहे हो कि क्या सोसाइटी में गंद मची पड़ी है। इतने देखो जिसको हम मॉडर्न समझते हैं ना, कई बार वो मॉडर्न ना हो के वेस्टर्न होता है। छोटे छोटे कपड़े पहनना, ठीक है, मतलब कूल दिखने के लिए मम्मी पापा से बदतमीजी करना घर में, ये सब चीज़ें वेस्टर्न कल्चर नहीं है, हमारा इंडियन कल्चर है और हम बहुत ज़्यादा अलग है उससे, है ना। हमारे कल्चर में सभ्यता है, संस्कार है। चलिए ठीक है।
तो नौ सौ अट्ठासी क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर किसे माना जाता है? तो अगेन राजा राम मोहन राय को ही माना जाता है, ठीक है। नौ सौ नवासी, राजा राम मोहन द्वारा स्थापित प्रथम संस्था कौन सी थी? ब्रह्म समाज, आत्मीय सभा, ब्रह्म सभा या तत्वबोधिनी सभा? तो देखो 1815 में सबसे पहले राजा राम मोहन राय आत्मीय सभा बनाते हैं। बाद में 1828 में वो ब्रह्म सभा बनती है, जिसको बाद में ब्रह्म समाज कहा जाता है। और तत्वबोधिनी सभा, इसको देवेंद्रनाथ टैगोर बनाते हैं अठारह में, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। 990 कह रहा है भैया राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इनको जो राजा राम मोहन राय कहा जाता है ना, तो राजा शब्द की उपाधि अकबर सेकंड ने इनको दी थी, ठीक है। किसने दी थी? अकबर सेकंड ने। चलिए, स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन में भाग लिया था। कब लिया भैया? तो देखो स्वामी विवेकानंद का जन्म अठारह में और मृत्यु 1902 में होती है, ठीक है। तो इन्होंने जो शिकागो में चल रही थी अठारह सौ तिरानवे में ये हुई थी। कब हुई थी? अठारह सौ तिरानवे में, ठीक है। वहाँ भारत का झंडा गाड़ा था हिंदू धर्म का, बहुत ही। अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय धर्मों के संसद से किसका नाम जुड़ा? तो अगेन देखो रिपीटेड है, स्वामी विवेकानंद। नौ सौ छियानवे भी सेम है, नौ अठारह सौ तिरानवे, ठीक है। तो रिपीट बहुत होते हैं क्वेश्चन, याद रखना इंपॉर्टेंट है ये। तो सत्तानवे कह रहा है इनमें से किस प्रख्यात समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्म योग तथा राजयोग नामक पुस्तकें लिखी थी? तो ज्ञान योग, कर्म योग, राजयोग, ये सब पुस्तकें लिखी स्वामी विवेकानंद ने, ठीक है। ऑप्शन ए हो जाएगा। नौ सौ अट्ठानवे कह रहे हैं रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन अठारह सौ सत्तानवे में हुई, स्वामी विवेकानंद ने। टाइम भी याद रखना है आपको और ये भी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा, टाइम 1897। नौ सौ निन्यानवे कह रहा है दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है। तो देखो दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी 1875 में। इन्होंने का कहना था भैया वेदों की तरफ लौटो, वेद ही असली नॉलेज है, तो ये बढ़िया बात बताई थी इन्होंने। 1003 देखते हैं, सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी? तो देखो सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। किसने? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। 1004 कह रहे हैं निम्नलिखित संगठनों में से किसने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया? तो शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया आर्य समाज ने। किसने किया? आर्य समाज ने। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो प्रार्थना समाज के संस्थापक आत्माराम पांडुरंग। कौन थे? आत्माराम पांडुरंग। याद रखना ये सब इंपॉर्टेंट हैं सब।
एक हज़ार कह रहा है, आर्य समाज की स्थापना का वर्ष है तो अभी बताया अठारह सौ पचहत्तर, ठीक है। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसे है तो अभी कर रहा था, वेदों की तरफ़ लौटो किसने बोला? स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की तब, ठीक है। एक हज़ार छः कह रहा है, महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालन कौन था? तो महाराष्ट्र में इसको मैनेज करते थे एम जी रनाडे। कौन? एम जी रनाडे। एक हज़ार सात कह रहा है, देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन था? तो ये थे शिवनारायण अग्निहोत्री। कौन थे? शिवनारायण अग्निहोत्री देव समाज के संस्थापक थे। एक हज़ार दो कह रहा है, निम्न में से कौन भारत का मार्टिन लूथर कहलाता है? तो देखो, भारत का मार्टिन लूथर किसको बोलते हैं? स्वामी दयानंद सरस्वती को, ठीक है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा। किसने अठारह में सत्य शोधक समाज की स्थापना की? तो सत्य शोधक समाज की स्थापना की ज्योतिबा फुले ने। किसने की? ज्योतिबा फुले, ठीक है? याद रखिएगा इसको भी, इंपॉर्टेंट है ये सारे ही। एक हज़ार नौ कह रहा है, गुलामगिरी का लेखक कौन था? तो गुलामगिरी के लेखक थे कौन? ज्योतिबा फुले, ठीक है, जिन्होंने सत्यशोधक समाज चलाया। एक हज़ार दस कह रहा है, सत्यशोधक आंदोलन किसने चलाया था? तो सत्यशोधक आंदोलन चलाया ज्योतिबा राव फुले ने, ठीक है। एक हज़ार पंद्रह देखते हैं। पश्चिमी भारत के डी के कार्वे, ठीक है, प्रोफेसर थे ये डी के कार्वे, नाम निम्नलिखित में से किस संदर्भ में आता है? तो प्रोफेसर डी के कार्वे ईश्वरचंद्र विद्यासागर के साथ मिलकर विधवा पुनर्विवाह के लिए काफ़ी काम किया इन्होंने, ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। संडे है यार, बच्चे बहुत चे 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 करते हैं घर में। निम्नलिखित में से किसने प्रमुख रूप से विधवा पुनर्विवाह के लिए संघर्ष किया और उसे कानूनी रूप से वैध बनाने में सफलता प्राप्त की? तो ये सब आपको आई होप पता होगा, ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने। इन्हीं की वजह से फिर हिंदू विडो रिमैरिज एक्ट, पुनर्विवाह एक्ट अठारह सौ छप्पन में पास हुआ, पूछता है ये, ठीक है। एक हज़ार ग्यारह कह रहे हैं, वह बंगाली नेता कौन था जिसने सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया और रूढ़िवादिता का समर्थन किया? तो ये थे राधाकांत देव। कौन थे? राधाकांत देव। इन्होंने धर्म सभा बनाई थी, ठीक है, ये आर्य समाज ब्रह्म समाज को काउंटर करने के लिए, ठीक है, तो याद रखें इसको। एक हज़ार बारह कह रहे हैं, राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? तो राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक शिवदयाल साहब थे। कौन थे? शिवदयाल साहब, ऑप्शन बी हो जाएगा। एक हज़ार तेरह कह रहा है, लोकतिवादी उपनाम से किसे जाना जाता था? तो लोकतिवादी उपनाम से गोपाला हरि देशमुख को जाना जाता था। किसको? गोपाला हरि देशमुख। ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा।
एक हज़ार सत्रह कह रहे अठारह सौ तैंतालीस के एक्ट पाँच ने किस बात को गैर कानूनी बना दिया? तो आपको कुछ याद आ रहा होगा अठारह सौ तैंतालीस, एलनबर्ग ने स्लेवरी जो थी, गुलामी, उसको ख़त्म कर दी थी। तो पाँच हो जाएगा इसका आंसर, मतलब सॉरी ऑप्शन डी हो जाएगा। एक हज़ार अट्ठारह, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ बहत्तर में नेटिव मैरिज एक्ट को पारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो पहले तो नेटिव मैरिज एक्ट समझ लो। इसमें लड़कियों की शादी की एज को चौदह कर दिया गया था, लड़कों की शादी की एज को अट्ठारह कर दिया गया था। केशव चंद्र सेन ने इसमें काफ़ी एफर्ट दिया, तो उन्हीं को कहा जाता है, ठीक है। एक हज़ार तेरह अभी देखा लोकतिवादी गोपाल हरि देशमुख। एक हज़ार चौदह महाराष्ट्र में विधवा पुनर्विवाह हेतु अभियान का नेतृत्व किसने किया? तो महाराष्ट्र में विधवा पुनर्विवाह का नेतृत्व विष्णु परशुराम पंडित ने किया, यानी ऑप्शन ए हो जाएगा इसका, ठीक है। एक हज़ार अठारह देख ही लिया। एक हज़ार उन्नीस भी मैंने आपको बताया कि नेटिव मैरिज एक्ट में क्या हुआ, लड़कियों की एज चौदह साल, लड़कों की एज अट्ठारह साल, ठीक है। तो लड़कियों की एज कितनी? चौदह साल। याद रखना, ये सब देख लो, आते बहुत हैं, ठीक है। एक हज़ार बीस कह रहा है अठारह सौ तिरपन में जन्मे यह पश्चिम भारत के पारसी थे। ये इंडियन स्पेक्टर तथा वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक थे। यह एक समाज सुधारक थे और सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे के पक्ष में संघर्षकर्ता भी थे। तो कौन थे भैया ये? तो ये यूपीएससी आरओ मतलब यूपीपीसीएस के ro aro में आया क्वेश्चन है 2016 का, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट भी हो जाता है। बी एम मालाबारी, कौन थे ये? बी एम मालाबारी। अब इससे दो तीन क्वेश्चन निकाल लेगा, पूछेगा भैया स्पेक्टेटर और वॉइस ऑफ इंडिया का संपादक कौन है, तो ये भी आपको याद रखना, ठीक है। तो बी एम मालाबारी। शारदा अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्या थी? तो ये थी चौदह वर्ष लड़कियों के लिए, अट्ठारह वर्ष लड़कों के लिए, जो कि बाद में अमेंड होके हो जाती है अट्ठारह लड़कियों के लिए, इक्कीस लड़कों के लिए, ठीक है। चलिए एक हज़ार पच्चीस मैचिंग करनी है, कौन सा सुमेलित नहीं है, मतलब गलत है। तो थियोसॉफिकल सोसाइटी एनी बेसेंट नहीं, ये बिल्कुल सही है। रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण परमहंस, ये गलत है। अभी पढ़ा आपने रामकृष्ण मिशन किसने बनाया? स्वामी विवेकानंद ने। बाकी आर्य समाज और ब्रह्म समाज बिल्कुल सही है, ठीक है। अब भैया इसको फिर से मैचिंग करना है। मैचिंग में देखते हैं, ब्रह्म समाज पूछ रहा कहाँ बना था, तो, तो ब्रह्म समाज कलकत्ता में स्थापना हुई थी, क्योंकि बंगाल में हुई थी भैया, ठीक है। मानव धर्म सभा, मानव धर्म सभा बनी सूरत में, कहाँ बनी? सूरत में। आर्य समाज बंबई में बनी।
नदवाउल उलामा लखनऊ में बनी। तो इसको याद रखना इंपॉर्टेंट है। 1022 भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतः थी, तो अभी पढ़ा आपने, किसके कारण? एनी बेसेंट के कारण, ठीक है। 1023 निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज सही है, स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज भी सही है, स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण मिशन ये भी सही है। तो बचा कौन? थियोसोफिकल सोसाइटी एनी बेसेंट ने की थी, गोविंद रानाडे ने नहीं, ठीक है। 1027 कह रहा है भैया इनमें से कौन एक सही सुमेलित है? तो भारतीय ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय ने करा था नहीं, भारतीय ब्रह्म समाज केशव चंद्र सेन ने किया था, ठीक है। जब ब्रह्म समाज डिसइंटीग्रेट हो जाता है मतलब कई भागों में, आदि ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया, तो ये केशव चंद्र सेन ने किया, ठीक। तत्व बोधिनी साहब अभी आपने करा था देवेंद्र नाथ टैगोर, तो ये भी गलत है। सत्य शोधक समाज ये भी गलत है, ज्योतिबा फुले है इससे जुड़े हुए। The servant of India society Gopal Krishna Gokhale, ये गलत है, क्योंकि सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी जो है, सॉरी सॉरी यही सही है, गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी 1905 में, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाता है। तो गाइस ये थे कुछ क्वेश्चंस, अगेन 30-35 क्वेश्चन अब हम लोग फिर करेंगे बहुत जल्दी, अब ख़त्म होने के ही उसमें मैं 12-13 सौ क्वेश्चन करा दूंगा, तो इनमें से ही 15-20 मिल जाएंगे आपको, ये गारंटी है। आराम से पढ़ते रहो, मस्त। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।